मैं Dr. Bhama Agarwal आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आइए प्यारे बच्चों, आज हम नई कविता के सशक्त हस्ताक्षर श्री लीलाधर जगूड़ी जी द्वारा रचित कविता परिवार की खाड़ी में का अध्ययन कर रहे हैं। यह उनकी वर्तमान दौर की एक अत्यंत ज्वलंत समस्या, बिखरते टूटते परिवार विषय को लेकर रची गई उल्लेखनीय कविता है। इस कविता के माध्यम से कवि बता रहे हैं, परिवार के बड़े बुजुर्ग अपने पारिवारिक सदस्यों को जोड़कर, एकता के सूत्र में बांधकर, सहयोग और प्रेम के साथ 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 रखना चाहते हैं, मगर पारिवारिक विघटन रुकने का नाम नहीं लेता है। यहाँ कवि ने बड़ा सुंदर नवीन प्रयोग कर इस विघटन के भावों को जंगली नदी का रूपक दिया है कि कवि कहते हैं, उसके घर की नींव से जंगली नदी टकरा टकरा कर आज उसके बिस्तर के किनारे तक पहुंच गई है। अर्थात कवि के कहने का भाव यह है कि जो परिवार के सदस्य परिवार से अलग होना चाहते हैं, अलगाव चाहते हैं, वह अब कविवर तक पहुंच चुका है और इस शोर और जंगली नदी के थपेड़े, जोरदार धक्के घर की नींव को हिलाकर कवि के तकिए को भी अब हिलाने लगे हैं। अर्थात इस अलगाववादी भाव ने कवि के मस्तिष्क की स्थिरता और मन की शांति दोनों को छीन लिया है। कवि की पत्नी बड़ी समझदार है और उसने इस समस्या को बहुत अच्छे से समझकर अंदाजा लगा लिया है कि यह परिवार रूपी जो पेड़ है वो कांपने लगा है, अतः अब इसकी शाखाएं सुरक्षित नहीं हैं, अब वो टूट कर रहेंगी। इसलिए उसने कवि को बताया कि अब घर परिवार में बिखरने की आंधी आने वाली है और वह यह कहकर अपने बक्से को संभालने के लिए वहां से चली गई। पत्नी की आवाज को सुनकर या पत्नी की बात को सुनकर कविवर अच्छी तरह समझ गए कि अब परिवार विघटन की स्थिति अर्थात टूटने की कगार पर पहुंच चुका है। वह अपने बिस्तर से उठा और अभी अपने बिस्तर से उठा ही था कि गाँव के आकाश ने खिड़की के माध्यम से कमरे में मिलना झांकना शुरू कर दिया। अर्थात जैसे ही कवि उस परिवार से अलग हुआ, संपूर्ण गाँव भर के लोग उनके पारिवारिक मामलों में हस्तक्षेप करने के लिए, उनके परिवार में अपनी महत्ता दर्शाने के लिए उन तक पहुँचने लगे। कवि घर से अलग होकर भी अपने परिवार को एकता के सूत्र में बांधकर बिखरने से बचाना चाहता है। अतः वह परिवार की इस खाड़ी में लोहे की जंजीर डालकर अपने पारिवारिक जीवन को मजबूती, स्थिरता देकर वापस खड़ा करना चाहता है। चाहे वह परिवार से अलग है, लेकिन फिर भी उसकी चाहत है कि उसका परिवार किसी तरह वापस जुड़ जाए। मगर कवि का यह सपना साकार न हो सका। अब कवि को अपना और अपनी पत्नी का एक अलग परिवार बसाना पड़ा और धीरे-धीरे वो उसी में स्थिर होने लगे। कवि के अनुसार पारिवारिक विघटन के कारण अब उसका परिवार नरक तुल्य हो गया था। अब वहाँ बाहरी हस्तक्षेप और परिवार में बड़ों के नेतृत्व की कमी ने संपूर्ण परिवार को या पारिवारिक एकता को तहस-नहस कर दिया था। अतः कवि इस समस्या का दूसरा हल खोजने की कोशिश करते हैं, मगर उसे इसका कोई हल नहीं मिलता है और कवि इस पारिवारिक विघटन के कारण अपना एक अलग परिवार बसाने को मजबूर हो जाते हैं। यहाँ कवि ने अपने मन के इसी दर्द को कविता की पंक्तियों में ढाला है। आइए बच्चों, हम कवि के उन्हीं भावों को अब समझें और उनकी पीड़ा को महसूस करें। पद संख्या एक, बिस्तरे के मुहाने पर जंगली नदी का शोर हो रहा है और थपेड़े मकान की नींव से मेरे तकिए तक आ रहे हैं। कांपते हुए पेड़ों को भांपते हुए पत्नी ने कहा, आंधी, और फिर बक्से के पास लौट आई। प्रसंग, प्रस्तुत पद हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक समकालीन हिंदी कविता में संकलित नई कविता के जाने माने सुप्रसिद्ध कवि श्री लीलाधर जगूड़ी जी द्वारा रचित परिवार की खाड़ी में से लिया गया है। संदर्भ, यहाँ कविवर पारिवारिक विघटन की समस्या को लेकर इस कविता की रचना करते हैं और वो बताते हैं कि वर्तमान दौर में बिखरते टूटते परिवार कवि की चिंता का कारण है। कवि उन्हें बचाना चाहता है क्योंकि संयुक्त परिवार के अंतर्गत सबको विकास के, सुरक्षा के, संरक्षण के अनेक अवसर प्राप्त होते हैं। वो सबके विकास के लिए आवश्यक है। अतः कवि इस बिखराव की भावना को जंगली नदी का रूपक देते हुए अपने मन की चिंता को इस प्रकार व्यक्त करते हैं कि व्याख्या शब्दों के अर्थ आवश्यकता के अनुसार बिस्तरे बिस्तर के के मुहाने निकलने का स्थान जहां से नदी निकलती है, झरना निकलता है, पर पर जंगली नदी का शोर हो रहा है। जंगली नदी कवि ने रूपक बांधा है अलगाववादी भावनाओं को लेकर कि कवि कहते हैं परिवार में जो अलग-अलग होने के भाव हैं, जो विचार हैं, अब वो पारिवारिक कलह का कारण बन रहा है, झगड़े का कारण बन रहा है और उस झगड़े का शोर अब कवि तक भी पहुंचने लगा है। और थपेड़े, थपेड़े यानी जोरदार धक्के कि अब यह प्रयास काफी तेजी पकड़ चुके हैं। मकान की नींव से कि इस परिवार के मूल कारणों से मेरे तकिए तक आ रहे हैं कि कवि का तकिया जहां तक यह शोर पहुंचने लगा है। तकिया मनुष्य सिर के नीचे लगाता है और मन मस्तिष्क दोनों मिलकर स्थितियों को काबू करते हैं। तो मस्तिष्क का जो विचार है अब वहां तक इस अलगाव के भाव पहुंचने लगे हैं और कवि उन्हें स्थिरता से बांध लेना चाहते हैं। कांपते हुए पेड़ों को, कांपते कंपकपाते हुए, अर्थात किसी भी क्षण वो गिर सकते हैं। पेड़ों को जो स्थिरता से जमीन को बांधे रखते हैं, अर्थात परिवार को बांधने वाले तत्व भांपते हुए, महसूस करते हुए, पहचानते हुए। पत्नी ने कहा आंधी, कि कवि की पत्नी आकर उनसे कहती है आंधी, कि अब तेजी से आंधी आने वाली है, अर्थात अब परिवार को बिखरने से नहीं बचाया जा सकता क्योंकि इस परिवार को संभालने वाले पेड़ ही अब कांप उठे हैं। और फिर बक्से के पास लौट आई और वह अपने बक्से तक पहुंचकर अपने अलग होने के सामान को मजबूरन संभालने लगी। यहाँ कविवर लीलाधर जगूड़ी जी अपने मन में टूटते बिखरते परिवार की, अर्थात पारिवारिक विघटन की समस्या को उजागर करते हुए अपने मन की पीड़ा का उद्घाटन करते हैं। वो कहते हैं कि आज मेरा परिवार बिखरने की स्थिति पर पहुंच गया है। अतः वह इन अलगाववादी भावों को जंगली नदी का रूपक देते हुए लिखते हैं कि यह जंगली नदी का शोर मेरे बिस्तर के किनारे तक पहुंच गया है, अर्थात अब मुझ तक भी यह अलगाववादी भावों से उठने वाला कलह पहुंचने लगा है और उसके जोरदार धक्के, अर्थात उस नदी का तेज बहाव, अर्थात जो अलग होने वाले तत्व हैं उनका दबाव घर की नींव से चलकर कवि के तकिए तक आ गया है। अर्थात कवि के कहने का भाव यह है कि जो परिवार को बांधने का मूल कारण है, अर्थात परिवार की महिलाएं और परिवार की वो युवा शक्ति जो पूरे परिवार को एकता के सूत्र में और प्रेम व सहयोग को मूल बनाकर सबको जोड़े रखती है, वो आज हिल चुकी है। और कवि जो वृद्धावस्था में आराम कर रहे हैं, अब उनका आराम भी संभव नहीं है, वहां भी खलल पहुंच रहा है। कवि अपने परिवार को एकता के सूत्र में बांध लेना चाहते हैं, मगर यह अलगाववादी दबाव देखकर कवि का मस्तिष्क भी जवाब दे चुका है। कवि की पत्नी बड़ी समझदारी से इस स्थिति को भांप चुकी थी, पहचान चुकी थी, महसूस कर चुकी थी कि अब इस घर को बिखरने से नहीं बचाया जा सकता, क्योंकि अब स्थिति चिंताजनक हो चुकी है। जो इस परिवार को बांधे रखने वाले थे, अब वही अपने विश्वास को टूटता हुआ, कांपता हुआ महसूस कर रहे हैं। इसलिए पत्नी ने कवि से कहा कि आंधी आने वाली है, अर्थात अब इस घर को हम नहीं बचा पाएंगे। और फिर बक्से के पास लौट आई और इतना कहकर वह अपने बक्से के पास चली गई। अर्थात कवि के कहने का भाव यह है कि इस पारिवारिक विघटन को देखते हुए पत्नी ने बिना कुछ शोर मचाए प्रतीकात्मक तौर से कवि को इस बिखरने की सूचना दी और अपना सामान संभालने लगी कि अब यदि अलग होना है तो अपना अपना सामान भी हमें अलग अलग करना होगा। आइए प्यारे बच्चों, हम एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ कविवर लीलाधर जगूड़ी जी अपने बिखरते टूटते परिवार को देखकर, अर्थात पारिवारिक विघटन की समस्या से अत्यंत दुखी होकर अपने मन के भावों को उजागर करते हुए कहते हैं कि बिस्तरे के मुहाने पर जंगली नदी का शोर हो रहा है कि परिवार में जो विघटन के भाव हैं उन्हें कवि ने जंगली नदी का रूपक दिया है। अब वो कहते हैं कि ये विघटन का भाव जंगली नदी की भांति बेकाबू हो रहा है और इसका कोलाहल, इसका शोर, इस कलह का दबाव अब कवि की खाट के पास, कवि के बिस्तर के पास तक भी पहुंच चुका है। अर्थात अब कवि भी अपने परिवार को बांधने में सफल नहीं हो सकते और थपेड़े मकान की नींव से मेरे तकिए तक आ रहे हैं और इस नदी के जोरदार धक्के, अर्थात सबके अलग अलग होने का भाव अब घर की नींव से चलकर कवि के तकिए तक पहुंच रहा है। अर्थात इस परिवार को प्रेम, एकता और सहयोग के सूत्र में जो बांध लेने वाले लोग हैं, जो परिवार के इस जिम्मेदारी को निभाने वाले पारिवारिक सदस्य हैं, वो भी अब इस अलगाव की भावना में बह चुके हैं और धीरे धीरे करके यह अलगाव का भाव मेरे अर्थात कवि के तकिए तक भी पहुंच रहा है। तकिया सिर के नीचे होता है और सिर में मस्तिष्क विचार करता है। तो कवि प्रतीकात्मक प्रयोग करते हुए कहते हैं कि अब मेरे मस्तिष्क में, मेरे दिमाग में भी ऐसा कोई विचार नहीं आ रहा है जिसे मैं प्रयोग करूं और अपने परिवार को फिर एकता के सूत्र में बांध लूं। अर्थात कवि ने भी स्थिति के सामने घुटने टेक दिए। कांपते हुए पेड़ों को भांपते हुए पत्नी ने कहा, आंधी।
कवि की पत्नी अत्यधिक समझदार है और उसने स्थिति को बहुत अच्छी प्रकार से समझ लिया है, महसूस कर लिया है और वह देख रही है कि अब इस परिवार को जो बांधे हुए थे वो पेड़ ही कांप उठे हैं, अर्थात इस बिखराव ने एक तूफान का रूप धारण कर लिया है। अब इस तूफान के कारण, इस अलग होने की भावना के कारण पूरे परिवार के सदस्य आपस में लड़ रहे हैं और अलग होना चाहते हैं। अतः इस झगड़े की सूचना, इस विवाद के विषय में कवि की पत्नी कवि तक जाकर कहती है कि आंधी, अर्थात अब इस अलग होते परिवार को रोका नहीं जा सकता, क्योंकि इसे संभाले रखने वाले जिम्मेदार लोग ही कपकपा उठे हैं, अर्थात उनकी स्थिरता भी अब डावाडोल है। और फिर बक्से के पास लौट आई और इस प्रकार कवि की पत्नी कवि को इस बिखराव की सूचना एक आंधी के माध्यम से देकर अपना सामान संभालने लगी, क्योंकि अब उसका भी परिवार से अलग होना तय था। अर्थात कवि के कहने का भाव यह है कि परिवार के जो जिम्मेदार लोग हैं वही समझदार दृष्टिकोण से, समझदारी से अपने परिवार को एकता के प्रेम के सूत्र में बांधे रख सकते हैं, मगर जब वो डामाडोल हो जाएं तो परिवार नहीं संभल सकता। भावार्थ, कवि के कहने का भाव यह है कि जब परिवार की नींव ही हिल जाए तो उस परिवार को संभाल कर रखना असंभव हो जाता है। विशेष, यहाँ कवि ने टूटते बिखरते परिवार की अर्थात पारिवारिक विघटन की समस्या पर चिंता जताई है। सरल सहज प्रवाहमयी खड़ी बोली का सफल प्रयोग है। लक्षणा शब्द शक्ति है। जंगली नदी का शोर, कांपते हुए पेड़, बड़े सुंदर प्रतीकात्मक प्रयोग किए गए हैं। यहाँ वीर रस ओजगुण है। संवादात्मक शैली का निर्वाह हुआ है। मुक्तक छंद गेय शैली है। यहाँ रूपक, अनुप्रास, संबोधन आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। पद संख्या दो, मेरे उठते ही खिड़की के रास्ते कमरे से हाथ मिला रहा है गांव का आकाश।
परिवार की खाड़ी में लंगर डालकर मेरा जहाज़ खड़ा है, मैं इस बार भी कहीं नहीं पहुंचूँगा। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ कविवर पारिवारिक विघटन की समस्या को प्रधान बनाकर अपनी चिंता प्रकट करते हुए अपने टूटते बिखरते परिवार की टीस को उजागर कर रहे हैं। यहाँ कविवर उसी दर्द को शब्दों में बांधते हुए लिखते हैं कि व्याख्या शब्दों के अर्थ आवश्यकता के अनुसार मेरे उठते ही खिड़की के रास्ते कमरे से हाथ मिला रहा है गाँव का आकाश। यहाँ कविवर बता रहे हैं, जब उनकी पत्नी ने उन्हें बताया कि अब परिवार के बिखराव की आंधी आ चुकी है और इस आंधी को संभालने की ताकत परिवार को बांधने वाले पेड़ों में नहीं है, अतः उसका परिवार टूटकर बिखर गया, सब अलग-अलग हो गए। तो कवि भी जब अलग होने की बात को सुनता है, समझता है, तो वह भी अपना बिस्तर छोड़कर उठ जाता है और अपने परिवार से अलग हो जाता है। तो उसी प्रसंग का उल्लेख करते हुए कविवर लिखते हैं कि मेरे उठते ही, कि जैसे ही मैं बिस्तर को छोड़कर उठा, अर्थात मैं परिवार से अलग हुआ, खिड़की के रास्ते कमरे से हाथ मिला रहा है गाँव का आकाश। यहाँ बड़ा सुंदर प्रतीकात्मक प्रयोग कवि ने किया है। खिड़की के रास्ते अर्थात परिवार के छोटे सदस्यों के माध्यम से कमरे से हाथ मिला रहा है, यानी घर के लोगों से हाथ मिला रहा है गाँव का आकाश। गाँव का आकाश अर्थात गाँव के वो लोग जो कवि के घर में रहते, उसके पारिवारिक मामलों में, पारिवारिक सदस्यों के जीवन में हस्तक्षेप नहीं कर सकते थे। परिवार को किसी भी प्रकार का कोई अपनी दूषित भावना से भरा सुझाव नहीं दे सकते थे। अब कवि के परिवार से निकलते ही वो उनके पारिवारिक सदस्यों के बीच पहुँचने लगे और परिवार के सदस्यों को अपने भावों से, अपने विचारों से प्रभावित करने लगे। परिवार की खाड़ी में लंगर डालकर मेरा जहाज़ खड़ा है। परिवार की खाड़ी में, खाड़ी जहाँ पानी के जहाज़ बाँध कर रखे जाते हैं, लंगर लोहे की जंजीरें। कि कविवर कहते हैं कि मैंने अपने परिवार रूपी खाड़ी में।
कि कवि कहते हैं कि मैंने अपने मन के भावों को कि मेरा परिवार एकता के सूत्र में बंधा रहे, मेरे परिवार में किसी प्रकार की कोई अनुचित भावना विकसित ना हो और बाहरी हस्तक्षेप ना हो, इसलिए कवि कहते हैं, इसलिए कविवर अपने मन के उन मजबूत भावों रूपी जहाज को भावना की लोहे की मजबूत जंजीरों से परिवार की उस खाड़ी में खड़ा कर रखा है। अर्थात कहने का भाव यह है कि कवि की हार्दिक इच्छा है कि वह अपने परिवार को एक बार फिर एकता के सूत्र में बांधकर प्रेम से जीना सिखा दे। एक बार पुनः अपने परिवार को जोड़कर उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा और अपने घर के सदस्यों को संरक्षण और सुरक्षा दे। मगर कवि का यह प्रयास कामयाब नहीं हुआ। अतः कवि अलग होकर अपने घर में अपना परिवार बसाने को मजबूर हो गए। मैं इस बार भी कहीं नहीं पहुंचूंगा कि कवि कहते हैं कि ये तय है कि यह मेरा प्रयास निरर्थक रहेगा, मैं अपने लक्ष्य प्राप्ति में सफल नहीं होगा, अर्थात मैं अपने परिवार के सदस्यों को एक बार फिर इकट्ठा नहीं कर पाऊंगा और मुझे इसी प्रकार अपना जीवन अपनी पत्नी के साथ परिवार से अलग रहते हुए बिताना होगा। आइए प्यारे बच्चों, हम इस पद की व्याख्या एक बार फिर करते हैं। यहाँ कविवर वर्तमान दौर की पारिवारिक विघटन की समस्या पर चिंता जता रहे हैं। इस पद में जब कविवर की पत्नी परिवार के बिखराव की आंधी की सूचना कवि को देती है तो कवि उस परिवार से अलग कर दिए जाते हैं और वह अलग होने के लिए अलग होकर जैसे ही अपना बिस्तर छोड़ते हैं, अपना स्थान छोड़ते हैं, वैसे ही सामाजिक लोगों का उनके घर में और उनके जीवन में प्रवेश होना आरंभ हो जाता है। उसी प्रसंग का उल्लेख करते हुए कविवर लिखते हैं कि जैसे ही मैं अपना स्थान छोड़कर उठा, मैं अपना बिस्तर छोड़कर उठा, खिड़की के रास्ते कमरे से हाथ मिला रहा है गांव का आकाश, कि मैंने देखा खिड़की के रास्ते से गाँव के आकाश ने मेरे कमरे में प्रवेश कर लिया है। अर्थात कवि प्रतीकात्मक प्रयोग करते हुए लिखते हैं कि जैसे ही मैं परिवार से अलग हुआ तो जो सामाजिक दूषित भावना के लोग मेरे बिखरते टूटते परिवार को देखना चाहते थे और मेरे रहते वो अपने उस लक्ष्य में कामयाब नहीं हो सकते थे, अतः जब उन्होंने देखा कि मैं घर से अलग कर दिया गया हूं तो उन्होंने मेरे पारिवारिक मामलों में, मेरे परिवार के सदस्यों के जीवन में अपना हस्तक्षेप आरंभ कर दिया और मेरे जीवन के वो गूढ़ सत्य और मेरे परिवार के वो गूढ़ सत्य जो मैंने कभी घर से बाहर, घर की दहलीज से बाहर नहीं निकलने दिए थे, अब वो पूरे समाज का विषय बन चुके थे। परिवार की खाड़ी में लंगर डालकर मेरा जहाज़ खड़ा हुआ है। कि कविवर बताते हैं कि मैंने परिवार की खाड़ी में अपने जीवन रूपी जहाज़ को, अपने परिवार को एकता के सूत्र में बांधने की भावना रूपी जहाज़ को लोहे की जंजीरों से बांधकर खड़ा किया है। अर्थात कवि के कहने का भाव यह है कि मैं अपने परिवार को पुनः एकता के सूत्र में बाँध लेना चाहता हूँ, उन्हें प्रेम और सहयोग से दोबारा एक साथ रहते हुए देखना चाहता हूँ। अतः मैंने अपनी भावना रूपी लोहे की जंजीरों से अपने जीवन रूपी जहाज़ को परिवार की खाड़ी में दृढ़ता से खड़ा कर रखा है। अर्थात मैं एक बार फिर अपने परिवार को जोड़ने का प्रयास करना चाहता हूं, मगर मैं इस बार भी कहीं नहीं पहुंचूँगा। कि कवि इस सत्य को जानते हैं कि मेरा यह प्रयास कामयाब नहीं होगा, क्योंकि परिवार के सदस्य एकता के साथ रहना ही नहीं चाहते हैं, वो सब अलग-अलग हो चुके हैं और मैं भी अपने परिवार से अलग कर दिया गया हूं। अतः अब मैं अपनी पत्नी के साथ अपना एक अलग परिवार बसाकर अलग जीवन स्थिरता से जीने को मजबूर हो चुका हूं। भावार्थ, कवि के कहने का भाव यह है कि पारिवारिक सदस्य परिवार के बड़ों के भावों का सम्मान करना उस समय छोड़ देते हैं जब बाहरी हस्तक्षेप उनके जीवन को प्रभावित करने लगता है। यहाँ सरल सहज प्रवाहमयी खड़ी बोली है, लक्षणा शब्द शक्ति है, करुण रस प्रसाद गुण है, मुक्तक छंद है, ये शैली है। यहाँ कमरे से हाथ मिलाना, गाँव का आकाश, परिवार की खाड़ी, मेरा जहाज़ आदि प्रतीकात्मक प्रयोग बड़े सुंदर बन पड़े हैं।
यहाँ अनुप्रास, मानवीकरण, रूपक आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। पद संख्या तीन, एक नरक की मजबूती के लिए उठे हुए बखेड़े पर कीले ठोकता हुआ सोच रहा हूं, जरूर कोई दूसरा किनारा है। कैसे कहा जा सकता है कि अब नहीं चटकेगी बहती उम्मीद पर ठोकी हुई मेरी साधारण आत्मा। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ कविवर वर्तमान दौर की ज्वलंत समस्या पारिवारिक विघटन पर चिंता जताते हैं और कवि बताते हैं कि आज टूटते बिखरते परिवार परिवार के बड़े बुजुर्गों के लिए गहरी टीस का कारण है। उनका भरसक प्रयत्न होता है कि उनका परिवार एकता के सूत्र में बंधकर प्रेम से जिए, मगर उनके प्रयास उस समय नाकामयाब हो जाते हैं जब पारिवारिक सदस्य बाहरी हस्तक्षेप को अपने जीवन में मुख्य बना लेते हैं। यहाँ कवि उसी दर्द को उजागर कर रहे हैं और लिखते हैं कि व्याख्या शब्दों के अर्थ आवश्यकता के अनुसार एक नर्क की मजबूती के लिए उठे हुए बखेड़े पर। नर्क परिवार को बिखरने को कवि ने नर्क का रूपक दिया है। मजबूती दृढ़ता, बखेड़ा झगड़ा, कीले जोड़ने का प्रयास, ठोकता हुआ प्रयास करता हुआ, सोच रहा है, विचार कर रहा है, जरूर कोई दूसरा किनारा होगा, किस परिवार को जोड़ने का कोई न कोई दूसरा तरीका अवश्य होगा। कैसे कहा जा सकता है कि कवि कहते हैं, मैं कैसे कह सकता हूं कि अब नहीं चटकेगी, चटकना खिलना, विकसित होना, बहती उम्मीद कि मन में पैदा होती आशा, उमड़ती आशा, ठोकी हुई प्रयास की गई एक साधारण आत्मा की एक जन सामान्य की भावना। यहाँ कविवर अपने परिवार के टूटने पर जो अपने मन का दर्द है उसे उजागर करते हुए कहते हैं कि एक नर्क की मजबूती के लिए उठे हुए बखेड़े पर कीले ठोकता हुआ सोच रहा हूं कि कविवर कहते हैं कि मेरे परिवार के सदस्य परिवार को बिखेरने पर, अलग अलग करने पर बड़ी मजबूती से खड़े हुए हैं और इस अलगाव के लिए वो झगड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, विवाद कर रहे हैं। वे अपने परिवार को टूटने से, बिखरने से बचाना चाहते हैं। अतः वह इसे एकता के सूत्र में बांधकर अपने विचार और भावों की कीलें ठोक रहे हैं। कहने का अभिप्राय यह है कि वो हर प्रकार का दाव पेच, हर प्रकार का प्रयास समझने समझाने की बात के द्वारा अपने परिवार में आने वाली इस मुसीबत को, इस झगड़े को, इस झंझट को समाप्त करना चाहते हैं। मगर कवि को दिखता है कि इसका कोई दूसरा समाधान अब उनके पास नहीं है। जरूर कोई दूसरा किनारा है कि कोई ना कोई ऐसा साधन हो जिससे परिवार को दोबारा जोड़ दिया जाए। लेकिन जब कवि अपने लक्ष्य में नाकामयाब हो जाते हैं तो वो कहते हैं कि इसका एक ही दूसरा रास्ता है कि मैं अपना एक अलग परिवार बसाकर अलग जीवन जीऊं। कैसे कहा जा सकता है कि अब नहीं चटकेगी बहती उम्मीद पर ठोकी हुई मेरी साधारण आत्मा। कवि पुनः कहते हैं, कैसे कहा जा सकता है कि मैं यह बात कैसे कह सकता हूं कि अब नहीं चटकेगी बहती उम्मीद पर, कि जिस प्रकार हर साधारण व्यक्ति की इच्छा होती है कि उसका खिलता हंसता मुस्कुराता परिवार उसे एक साथ मिले, तो कवि के हृदय में भी यह आशा है कि यह सपना एक ना एक दिन अवश्य साकार होगा कि मैं एक बार पुनः अपने पूरे परिवार को एकता के सूत्र में हंसता खिलखिलाता हुआ विकसित परिवार के रूप में देखूंगा। कभी न कभी अवश्य मुझ जैसे साधारण व्यक्ति की आत्मा की पुकार अपनी सफलता को जरूर प्राप्त करेगी और कवि इसकी सफलता के लिए अपना पूरा पूरा प्रयास करते हैं। अर्थात कवि के मन में यह प्रबल इच्छा है, यह इच्छा जाग चुकी है कि वह अपने परिवार को फिर एकता में बांध ले और कवि को नहीं मालूम कि उसे इस कार्य में, इस प्रयास में कितनी सफलता मिलेगी और कितनी नहीं मिलेगी। आइए प्यारे बच्चों, हम एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ कविवर लीलाधर जगूड़ी जी वर्तमान दौर की ज्वलंत समस्या टूटते बिखरते परिवार को लेकर अपने मन में दर्द समेटे हुए हैं। अतः वो अपने बिखरते परिवार को बचाने का प्रयास करते हुए लिखते हैं कि एक नर्क की मजबूती के लिए उठे हुए बखेड़े पर कि यह पारिवारिक विघटन जिसके कारण मेरा घर संसार नर्क बन चुका है, अर्थात परिवार के सदस्य अलगाव के लिए निरंतर झगड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, और इस मुसीबत को, इस झंझट को, इस परेशानी को समाप्त करने के लिए मैं बड़ी सूझबूझ से, बड़ी समझ से, बड़े सोच विचार के साथ इस विघटन को रोकने का प्रयास कर रहा हूँ। और कवि सोच रहे हैं कि इस प्रकार यदि मैं अपने परिवार को एकता के सूत्र में पुनः न बांध पाया तो निश्चय ही इसका कोई न कोई अन्य तरीका, इनका कोई दूसरा रास्ता अवश्य होगा। अर्थात कवि के कहने का भाव यह है कि यदि मैं इस प्रयास में सफल नहीं हो पा रहा हूं, मैं अपनी कोशिशों में कामयाब नहीं हो पा रहा हूं, तो इसका दूसरा एक ही रास्ता है कि मैं अपनी पत्नी के साथ अपना एक अलग परिवार बसाकर स्थिरता के साथ शांति से अलग रहूं। कैसे कहा जा सकता है कि अब नहीं चटकेगी बहती उम्मीद पर ठोकी हुई मेरी साधारण आत्मा, कि यहाँ कविवर पुनः विचार कर रहे हैं, उनके मन में फिर एक बार अपने परिवार को एकता के सूत्र में बांधने का भाव ठीक उसी आम आदमी की भांति, उसी साधारण आदमी की भांति उठ रहा है, जहां प्रत्येक घर का बड़ा, परिवार का मुखिया चाहता है कि उसका पूरा परिवार हंसता खेलता हो, पूरा विकसित परिवार हो और वह उन्हें आनंद से खुशी खुशी मिलकर प्रेम से जीवन बिताता हुआ देखें। तो कवि कहते हैं कि मेरे हृदय में भी वही साधारण आदमी की आत्मा जाग चुकी है और मैं अपनी मन की वह आशा जिसमें मेरा परिवार फिर एकता से बंधा हुआ हो, कैसे वो सपना साकार नहीं होगा। अतः कवि अपने परिवार को दोबारा एकता के सूत्र में बांधकर उन्हें प्रेम से, सहयोग से जीना सिखाने के लिए एक बार पुनः कोशिश करना चाहते हैं। और कवि मन ही मन विचार कर रहे हैं कि ना जाने मैं अपने इस प्रयास में किस हद तक सफल होऊंगा अथवा नहीं हो पाऊंगा। भावार्थ, कवि के कहने का भाव यह है कि परिवार के बड़ों का अर्थात मुखिया का सदैव यही प्रयास रहता है कि उसका संपूर्ण परिवार प्रेम के साथ, एकता के साथ, आनंद के साथ जीवन जिए। विशेष, यहाँ कवि ने परिवार को विघटन से बचाने का पूरा पूरा प्रयास किया है। सरल, सहज, प्रवाहमयी खड़ी बोली का प्रयोग हुआ है। लक्षणा शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, मुक्तक छंद है, गेय शैली है और संगीतात्मकता बनी हुई है।
यहाँ अनुप्रास, मानवीकरण, प्रश्न, रूपक आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। आज की कक्षा में प्यारे बच्चों इतना ही। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। आशा है पढ़ा गया विषय आपको समझ में आ गया होगा और आप भी अवश्य वर्तमान दौर के टूटते बिखरते परिवारों को लेकर चिंतित होंगे। अपने भाव व विचार कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। आपका दिन और जीवन मंगलमय हो, इसी शुभकामना के साथ धन्यवाद, आभार।